Welcome to the Tar Education friends, target allrounder के tar education में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 15 जनवरी 2022। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ये सभी Extra Facts जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF आप tar education के इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और tar education के वेबसाइट से विजिट कर सकते हैं। वहां आपको टेक्स्ट फॉर्म में daily, weekly, monthly, yearly, GK questions, अन्य बहुत कुछ पढ़ने और PDF डाउनलोड करने का ऑप्शंस मिलेगा, तो आप वेबसाइट पर भी विजिट जरूर करें। दोस्तों प्रश्न यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ऑप्शंस भी हिंदी इंग्लिश दोनों में है। हम लोग डिस्कस जिसमें जब अच्छा जरूरत होगा उस हिसाब से करेंगे। आपसे बस आग्रह ये है कि क्लास को अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और क्लास परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देंगे। अपना कुछ सेकेंड्स देके tar education के क्लासेज को शेयर करके tar education का सहयोग जरूर कर दे दोस्तों। और आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बस लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए तो बिना देर किए शुरू करते हैं आज का क्लास। पहला क्वेश्चन है, हाल where has the Kachai lemon festival been celebrated recently? हाल ही में कहाँ कचाई लेमन फेस्टिवल मनाया गया है? सही जवाब है मणिपुर। मणिपुर में ये मनाया गया है। इसका थीम भी रहा है, पहले ये देख लीजिए। कचाई लेमन फेस्टिवल का विषय रहा है 2022 में थीम सुरक्षित पर्यावरण और ग्रामीण परिवर्तन हेतु जैविक कचाई नींबू, ये इसका थीम रहा है। ये कहाँ होता है कचाई लेमन फेस्टिवल? मणिपुर के उखरूल जिला है एक ठो, वहाँ पे ये ज़्यादा मात्रा में उपजाया जाता है, होता है। और ये इस फेस्टिवल का 18वां संस्करण है। ज़्यादा डीपली अगर गया तो ये आपसे ये दोनों में से कोई पूछ सकता है, ध्यान रखेंगे। हम यहाँ पे वो पॉइंट्स जरूर दे देते हैं जो आपके एग्जाम्स के पार्ट बन सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, ये कचाई नींबू जो है मणिपुर के ये उखरूल जिला में होता है, इसको जीआई टैग भी मिला है दोस्तों। तो ये एक जीके का क्वेश्चन है कि कचाई नींबू जिसे जीआई टैग मिला है वो कहाँ होता है? तो मणिपुर में। मणिपुर में भी कहाँ पूछे तो उखरूल जिला में इसको जीआई टैग मिला है। जीआई टैग कुछ लोग नहीं जानते होंगे, तो ये क्या है? तो जीआई टैग वैसे उत्पाद को, प्रोडक्ट को मिलता है जो किसी खास जगह पर और खास क्वालिटी का, एक उत्तम क्वालिटी का जो अन्य जगह पर ऐसा नहीं पाया जा सकेगा, तो वो होता है, वैसे प्रोडक्ट को जीआई टैग पहचान मिलता है। इसको हिंदी में भौगोलिक संकेतक कहते हैं। तो ये सब रहे इसके फैक्ट्स। मणिपुर की बात हो रही है तो इसके बारे में देख लीजिए। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। स्थापना इस राज्य का 21 जनवरी 1972 में। मुख्यमंत्री यहाँ पे एन बीरेन सिंह हैं और यहाँ पे राज्यपाल गवर्नर कौन है? ला गणेशन। चलिए तो ये तो रही एक्स्ट्रा फैक्ट आपके लिए। अब चलिए ऑप्शन से खेलते हैं। ऑप्शन में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ध्यान से देखिएगा। प्रश्न जिससे जैसा है वैसे ही ऑप्शंस भी हम लोग उसी बेस पर लाते हैं ताकि इससे रिलेटेड कुछ और जानकारियां वो भी करेंट अफेयर्स के आपको अपडेट कराया जा सके। क्योंकि ये करेंट अफेयर्स का क्लास है तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक्सपर्ट किस में बनाना है, करेंट अफेयर्स में। साथ में जीके जो भी संभव है वो तो आपको मिलेगा ही। तो देखिए ये, ये हो गया कचाई लेमन फेस्टिवल मणिपुर में। श्रीनगर में क्या हाल ही में मनाया गया है, तो सेब उत्सव, सेब, हाँ एप्पल फेस्टिवल, इसको इंग्लिश हिंदी दोनों में सुन लीजिए क्योंकि हो सकता है एग्जाम में कुछ भी दे दे, एप्पल फेस्टिवल भी दे सकता है या सेब उत्सव भी बोल सकता, हो सकता है। तो सेब उत्सव या एप्पल फेस्टिवल ये कहाँ मनाया गया है, जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में। और इसमें कुछ डेटा आपको हम बता दें, चलिए इसको टेक्स्ट फॉर्म में आपको यहाँ पे पढ़ाता हूँ। देखिए जो सेब उत्सव मनाया गया है श्रीनगर में, इसमें कुछ डेटा है। देखिए प्रतिवर्ष जम्मू कश्मीर में लगभग 2.2 मिलियन मीट्रिक टन सेब का उत्पादन किया जाता है, जो पूरे अपने भारत में जितना सेब उत्पादन होता है उसका 87% उत्पादन यहीं से होता है। तो ये डेटा आप याद रखेंगे, जरूरी है, हो सकता है आपको कहीं ना कहीं इसका जरूरत पड़े। चलिए उत्तर प्रदेश की न्यूज में रहा है तो उत्तर प्रदेश में हाल ही में बनाना फेस्टिवल मनाया गया है। बनाना, हाँ केला वाला बनाना फेस्टिवल कहाँ मनाया गया है, तो ये मनाया गया है उत्तर प्रदेश के खास एक जगह है कुशीनगर, कुशीनगर में, उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में बनाना फेस्टिवल मनाया गया है। तीन ठो फेस्टिवल ये आपको इसी तरह से हो गए। उड़ीसा क्यों न्यूज में रहा है, तो हाल ही में नुआखाई उत्सव, नुआ इसको हिंदी में मैं लिख रहा हूँ और इंग्लिश जिनको पसंद है वो सुनकर केवल काम चलाएंगे, नुआ क्योंकि इसको हिंदी में लिखना ज़्यादा थोड़ा बेहतर लग रहा है। नुआखाई उत्सव कहाँ मनाया गया है, उड़ीसा में। ये क्यों मनाया जाता है, तो राज्य में पहली फसल की उपज का प्रतीक है ये, इसी पर आधारित। और ये खासकर गणेश चतुर्थी के अगले दिन कृषि उत्सव ही मानिए इसको, नुआखाई ये उड़ीसा राज्य में मनाया जाता है। तो देखा आपने Extra Facts और ऑप्शन से आपको मैंने जो भी दिया महत्वपूर्ण है कि नहीं है, इसका फैसला आपको, आपको खुद ही समझ में आ गया होगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको परीक्षा उपयोगी लगी होंगी और पसंद तो बिल्कुल आया होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस दिन सशस्त्र बल वयोवृद्ध दिवस मनाया गया है? ज़्यादा समझ में आएगा इससे आपको। Armed forces veteran day, veterans day ये किस दिन मनाया गया है, तो ये मनाया गया है फोर्टीन ऑफ जनवरी, इसी कल ही मनाया गया है 14 जनवरी को। सशस्त्र बल वयोवृद्ध दिवस या इंग्लिश में आर्म्ड फोर्सेज वेटरन्स डे ये मनाया गया है 14 जनवरी को। और ये क्यों मनाया जाता है इसके बारे में कुछ आपको बता देता हूँ। और देखिए Extra Facts में जो भी है ध्यान से सुनिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये नहीं कि भरने के लिए मैं ये देता हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उतना समय मेरे पास खुद ही नहीं है, नहीं आपका मैं समय बर्बाद करूँगा। तो देखिए राष्ट्रीय सेवा में भारतीय सेना द्वारा की दिए गए बलिदान के सम्मान हेतु यह दिवस मनाया जाता है 14 जनवरी को। और ये प्रत्येक वर्ष जो है एक अपने कौन थे, फील्ड मार्शल के एम करियप्पा द्वारा दी गई सेवाओं की सम्मान में प्रत्येक वर्ष ये मनाया जाता है 14 जनवरी को। और 2017 में पहली बार मनाया गया था। इस तरह से इस बार ये कौन सा दिवस है, इसका छठा दिवस है। आइए ये महत्वपूर्ण तीन चार ठो पॉइंट्स देख लेते हैं हम लोग जो कि इससे संबंधित है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अभी कौन है? तो दोस्तों ये पोस्ट अभी खाली है। 8 दिसंबर 2021 को भारत के सबसे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे? जनरल बिपिन रावत थे। उनका निधन एक हेलीकॉप्टर क्रैश उनका हो गया, उसी में हो गया था, बहुत दुखद घटना था वो। और देश के सबसे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे वो और उनका निधन हो गया। तो ये पोस्ट अभी खाली है दोस्तों। आ, कुछ चैनल्स और न्यूज पर कहीं कहीं ये चर्चा आप लोग को बताया गया, देख रहे हैं कि बताया जा रहा है कि मनोज मुकुंद नरवणे को यहाँ पे बना दिया गया, लेकिन वो गलत न्यूज है दोस्तों। उनको बनाया गया है, इससे रिलेटेड मैं बताता हूँ क्या बनाया गया है। पहले ये देखिए, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अभी कौन है? वही जनरल मनोज मुकुंद नरवणे बनाए गए हैं। इन्हीं को ये जो है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो है, इसका एक कमेटी है, chief of defence staff committee, उस कमेटी के चेयरमैन बनाए गए हैं ये मनोज मुकुंद नरवणे। और देखा जाए तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो कि बिपिन रावत थे, वहां पे वो पोस्ट अभी भी खाली है। तो चीफ ऑफ डिफेंस कमेटी के चेयरमैन बनाए गए हैं सेना प्रमुख वर्तमान में जो है मनोज मुकुंद, उन्हीं को, ठीक है। एयरफोर्स अभी चीफ कौन है? भारतीय सेना वायुसेना प्रमुख कौन है? तो एयर मार्शल विवेक राम चौधरी, इनसे पहले आर के एस भदौरिया थे। हो सकता है एग्जाम्स में डेट वाइज पूछे, Railway में तो स्पष्ट कर देता है कि इस महीने तक ये कौन था, तो वहां पे आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, इसलिए पहले वाला भी मैं बताते चलता हूँ। अभी नौसेना प्रमुख कौन है? एडमिरल आर हरि कुमार। इससे पहले कौन थे? करमबीर सिंह थे। ये रहे इसमें एक्स्ट्रा फैक्ट। आई ऑप्शंस में आपको जनवरी के कुछ महत्वपूर्ण दिवस चर्चा कर देता हूं जो कि काफी महत्वपूर्ण है। 4 जनवरी को क्या मनाया गया है? तो हाल ही में विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया है 4 जनवरी को। दृष्टिबाधित लोगों के कल्याण के लिए जो थे लुई ब्रेल थे, वो ब्रेल लिपि का निर्माण उन्होंने किया था और उन्हीं के जयंती के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 4 जनवरी को ये विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है 4 जनवरी को, तो याद रखेंगे। 9 जनवरी को एक से ज़्यादा ही इसमें दिवस हैं जो कि मनाया गया है। एक तो गुरु गोविंद सिंह की 355वीं जयंती, हाँ ये देखिए 355वां जो है गुरु गोविंद सिंह की जयंती इस बार मनाया गया है। और एक काफ़ी सम्मानित न्यूज़पेपर है, नाम नहीं रखूंगा, ज़्यादा जरूरत हो तो कमेंट में आप लोग पूछिएगा, मैं वहाँ कर भी दूंगा, नहीं होगा तो। वहाँ पे तीन सौ पैंसठवां उनका ये दे रहा था जन्म गुरु गोविंद सिंह की जयंती, जो कि गलत है, 355वां ही सही है। 355वीं गुरु जयंती गुरु गोविंद सिंह की किस दिन मनाया गया है? 14 जनवरी को। सॉरी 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 यहाँ नहीं, 9 जनवरी के सामने लिखना चाहिए था, 9 जनवरी को। 9 जनवरी को एक और अच्छा, ये गुरु गोविंद सिंह जयंती जो 9 जनवरी को मनाया जाता है, इसे प्रकाश पर्व के रूप में भी मनाया जाता है। मेरे नाम से प्रकाश पर्व के नाम से भी मनाया जाता है गुरु गोविंद सिंह की जयंती, जो 355वीं इस बार थी। 9 जनवरी को एक और महत्वपूर्ण दिवस है, क्या है? प्रवासी भारतीय दिवस। ये किस दिन मनाया जाता है? ये भी 9 जनवरी को ही मनाया जाता है। इसी दिन 9 जनवरी 1915 में महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया लौटे थे, उस दिन की याद में ये प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो दो दो दिवस इस दिन है, याद रखिएगा। 10 जनवरी को क्या मनाया गया है? विश्व हिंदी दिवस, वर्ल्ड हिंदी डे किस दिन मनाया गया है? तो ये 10 जनवरी को मनाया गया है, हिंदी के भाषा को बढ़ावा देने के लिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, तीसरा। दूसरा प्रश्न से आपको इतना कुछ मिला। चलिए उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको पसंद आए होंगे। देखिए तीसरा प्रश्न है, ये थोड़ा लंबा आपको जरूर दिख रहा होगा, लेकिन देखिए इसमें बहुत कुछ आपको बताता हूँ मैं जो कि अति महत्वपूर्ण है। चलिए, हाल ही में मकर संक्रांति के दिन उत्तरायण, भोगली बिहू और पोंगल उत्सव के रूप में देश के विभिन्न भागों में इसे अलग अलग रूप में मनाया गया है। तो इसमें प्रश्न है कि पोंगल उत्सव विशेषकर किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है तमिलनाडु में। तमिलनाडु में पोंगल उत्सव मनाया जाता है। प्रश्न बन चुका है अनेकों बार ये एग्जाम्स में। अब आइए जो बाकी ऑप्शन में वहाँ प्रश्न में मैं डाला हूँ उसके बारे में देखते हैं, वो कहाँ कहाँ मनाया जाता है। पोंगल तो हो गया तमिलनाडु में। थाई महीने की शुरुआत और खेतीबाड़ी की बसंत ऋतु की शुरुआत का जश्न मनाने के लिए ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। और भोगली बिहू ये कहाँ मनाया जाता है? तो मकर संक्रांति के ही अवसर पर विशेष रूप से असम राज्य में माघ या भोगली बिहू, ये दो नाम से आपको एग्जाम से पूछ सकता है, माघ या भोगली बिहू ये मनाया जाता है असम में। ठीक है, उत्तरायण ये कहाँ? तो मकर संक्रांति में के ही अवसर पर गुजरात में पतंगों का त्यौहार के रूप में उत्तरायण महोत्सव मनाया जाता है, तो ये गुजरात से। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया और कितना महत्वपूर्ण है आपको समझ में आ गया होगा। केरल राज्य से देखते हैं हाल ही में क्यों न्यूज में रहा है, तो ओनम, इसको इंग्लिश में ही लिखता हूँ मैं, हिंदी में, ओनम त्यौहार कहाँ मनाया गया है हाल ही में? तो ये केरल में मनाया गया है। केरल का राजधानी कहाँ है? तिरुवनंतपुरम है। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनराई विजयन है। और केरल के गवर्नर कौन है? तो आरिफ मोहम्मद खान है। ये सब याद रखेंगे। चलिए हिमाचल प्रदेश क्यों न्यूज में रहा है? तो यहाँ पे हाल ही में लोसार फेस्टिवल, लोसार फेस्टिवल कहाँ मनाया गया है? तो ये हिमाचल प्रदेश में मनाया गया है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है। चलिए और मेघालय से देखते हैं। मेघालय में हाल ही में क्यों न्यूज में रहा है? तो यहाँ पे हाल ही में चेरी ब्लॉसम, स्पेलिंग हो सकता है थोड़ा सा अंतर हो, आप सुन के भी काम चलाएंगे। चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल 2021 ये कहाँ मनाया गया है? तो ये मेघालय की राजधानी शिलोंग में विशेषकर मनाया जाता है। और ये यहाँ के चलिए मेघालय के बारे में बाकी देख लेते हैं। मेघालय का राजधानी जैसे मैंने बताया शिलोंग। मेघालय के मुख्यमंत्री कौन है? के कॉनराड के संगमा, सी से यहाँ पे कॉनराड के संगमा, ये यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और राज्यपाल यहाँ पे कौन है? सत्यपाल मलिक। सत्यपाल मलिक को एक और याद रखिएगा, वैसे तो ये गोवा के भी राज्यपाल रहे हैं और उससे पहले जे एंड के जम्मू कश्मीर के भी राज्यपाल रहे हैं। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जम्मू कश्मीर से जब धारा 370 को हटाया गया तो उस समय वहाँ के राज्यपाल यही थे, उपराज्यपाल, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेश में उपराज्यपाल रहते हैं और राज्य में रहते हैं राज्यपाल के नाम से उनको जाना जाता है, वहाँ पे वही उनको उपराज्यपाल से। तो चलिए ये सभी ऑप्शंस प्रश्न एक्स्ट्रा फैक्ट आपको मिले। चलिए चौथा प्रश्न देखते हैं। हाल ही में पत्रकारिता के क्षेत्र में, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ से भी आपको बहुत कुछ इससे मिलेगा जो कि महत्वपूर्ण है। पत्रकारिता के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त कार्यकारी संपादक कमाल खान का निधन हो गया है। वो किस समाचार एजेंसी के संपादक थे? सही जवाब है एनडीटीवी के ये संपादक थे। समाचार एजेंसी एनडीटीवी लखनऊ ब्यूरो के चीफ थे ये कमाल खान। इनका दिल का दौरा पड़ने के कारण असमय निधन हो गया है। कमाल खान को भारत के राष्ट्रपति द्वारा रामनाथ गोयनका पुरस्कार तथा गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। आइए ऑप्शंस देखते हैं। आज तक, आज तक पर काफी बार इनको देखे होंगे, जिनका मैं नाम रखने जा रहा हूं, आपको उम्मीद करता हूं याद भी होगा। रोहित सरदाना, इनका कितना प्रोग्राम आप देखे होंगे। रोहित सरदाना पिछले वर्ष 2021 में इनका भी कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव पाए गए थे ये, और उसी बीच इनका शायद पॉजिटिव होने के कारण नहीं, दिल का दौरा भी इनको भी पड़ा था रोहित सरदाना को, तो इनका भी निधन हो गया है। रोहित सरदाना आज तक के थे, याद रखिएगा। बीबीसी, इससे, इससे आप इनको भी याद रखिए। बीबीसी एक है, बीबीसी की, बीबीसी हिंदी, बीबीसी का कई लैंग्वेज में पूरे वर्ल्ड में न्यूज चलता है, तो बीबीसी हिंदी की अगर बात किया जाए तो उसके सबसे पहला, पहला महिला न्यूज ब्रॉडकास्टर का निधन हो गया है। उनका क्या नाम है? तो रजनी कौल। रजनी कौल, कौल में स्पेलिंग ये होगा के ए यू एल, रजनी कौल ये बीबीसी हिंदी के सबसे पहले महिला न्यूज ब्रॉडकास्टर थी, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। ऑल इंडिया रेडियो, जिसको शॉर्ट में ए आई आर कहते हैं, सरकार का ये सरकारी न्यूज एजेंसी है, इनका ऑल इंडिया रेडियो के भी समाचार वाचक थे एक, उनका निधन हाल ही में हुआ है। क्या नाम है उनका? रामानुजन प्रसाद सिंह। रामानुजन प्रसाद सिंह, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है। ऑल इंडिया रेडियो के ये न्यूज ब्रॉडकास्टर थे, वाचक थे। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ यहाँ से आपको जरूर फायदा हुआ। अगला प्रश्न है, जानी मानी हॉकी खिलाड़ी सविता पुनिया। तो एक तो प्रश्न आपको यही हो गया, सविता पुनिया किस खेल से संबंधित हैं? हॉकी से। इनको महिला हॉकी एशिया कप 2022 जो अभी होने वाला है, उस जो होगा, इसमें भारतीय टीम का जो ऐलान हुआ है उसका कप्तान बनाई गई है ये। तो ये प्रश्न उतना महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण ये था कि किस खेल से संबंधित है और ये जो खेल होगा महिला हॉकी एशिया कप 2022, ये कहाँ होगा, यही प्रश्न मैंने इसमें पूछा है। तो कहाँ होगा इसका आयोजन? तो इसका सही जवाब है मस्कट। मस्कट कहाँ है? तो मस्कट ओमान की राजधानी है। देखिए यहाँ पे है ओमान की राजधानी मस्कट में किया जाएगा 21 से 28 जनवरी 2022। ज़्यादा दिन नहीं है, इसी महीने में होगा। तो यहाँ पे इसका आयोजन होगा कौन सा खेल का, पुनः देख लीजिए, महिला हॉकी एशिया कप 2022। इसका आयोजन ओमान की राजधानी मस्कट में। कुछ बातें इसमें और देख लीजिए, इसमें कौन कौन से देश शामिल हो रहे हैं, तो अपना भारत तो हो ही रहा है, उसके अलावा चीन, Indonesia, Japan, Malaysia, Singapore, South Korea और थाईलैंड इसमें, क्योंकि चूंकि एशिया से में के ही अंदर में हो रहा है तो एशियाई देश ही शामिल होंगे इसमें। चलिए हॉकी से संबंधित बात हुई है तो इसके बारे में देख लेते हैं। अभी हम लोग जानते हैं, हम लोग के यहाँ hockey India, hockey India, Indian hockey federation यही है जो भारत में हॉकी खेल का आयोजन कराता है और टीम का रेगुलेशन यही करता है। इसको पहले इस नाम से हॉकी इंडिया फेडरेशन के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब इसका नाम बदल के हॉकी इंडिया कर दिया गया है और ये बदला गया 2009 में, इसलिए इसका स्थापना 2009 माना जाता है। यदि ऑप्शन में 2009 नहीं दिखे तो आपको नौ उन्नीस सौ पच्चीस दिखेगा, तो ये टिक करेंगे आप, क्योंकि पहले इंडियन हॉकी फेडरेशन के नाम से इसको जाना जाता था। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली है और इसके प्रमुख कौन है, प्रेसिडेंट ज्ञानेंद्रो निगोम्बम। तो ये सब इससे आपको जरूरी चीजें जो था मैंने बता दिया। आइए कुछ वेन्यू, ये तो वेन्यूज से संबंधित प्रश्न था, कुछ वेन्यूज हम लोग महत्वपूर्ण और देख लेते हैं। ताशकंद ये क्यों न्यूज में रहा है, तो एशियन पैरालंपिक्स कमेटी द्वारा आयोजित Asian youth para games, Asian youth para games ये 2025 में होगा। इसका आयोजन कहाँ होगा, तो ताशकंद। ये यार इसको थोड़ा इसके सामने लीजिएगा, मैंने ऊपर लिख दिया इसको। तो ये उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद, यहाँ पे उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में होगा एशियन यूथ पैरा गेम 2025। इसको बिल्कुल अच्छे से याद रखिएगा। चलिए दावोस क्यों न्यूज में रहा है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अर्थात हिंदी में विश्व आर्थिक मंच जिसे कहेंगे का वार्षिक बैठक 2022, अर्थात फिर से सुन लीजिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2022 या हिंदी में विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक 2022 कहाँ किया जाएगा, तो ये दावोस में, स्विट्जरलैंड के दावोस में किया जाएगा। तो याद रखिएगा इसको। थीम भी उसका बता देता हूँ, इसका वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2022 जो होगा उसका थीम है वर्किंग, क्योंकि काफ़ी पहले न्यूज आ चुका था, आज मैं इसको आपको अपडेट करने के लिए लाया हूँ यहाँ पे। वर्क तो थीम है 2022 जो इस बार होगा दावोस में, working together, working together restoring, restoring trust, ये इसका थीम है, इसको आप याद रख सकते हैं। चलिए दुबई की न्यूज में रहा है तो वर्ल्ड एक्सपो 2020 कहाँ हुआ है हाल ही में, वर्ल्ड एक्सपो एक्सपो 2020 कहाँ हुआ है? तो यूएई के दुबई में हुआ है। ये सभी देखें दोस्तों, प्रश्न जैसे है उसी आधार पर मैं ऑप्शन इसको, वो भी कितना लेटेस्ट ये डाटा सब कलेक्ट करने में आप अनुमान लगा सकते हैं दोस्तों कितने एफर्ट्स लगाने पड़ते होंगे आपके लिए, तो उससे हम लोग पीछे नहीं हटते हैं। मकसद वही है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको बेनिफिट हो इस क्लास से और आप इससे फ़ायदेमंद क्लास लगे, परीक्षा उपयोगी लगे, ये हम लोग का मकसद रहता है। आप लोग से बस विनती यही है कि क्लास को अगर अच्छा लग रहा है तो बिल्कुल लाइक कर देंगे, और अभी कुछ सेकंड रोक सकते हैं तो रोकिए, नहीं तो मैं उतना ये नहीं कहूँगा। लास्ट में ज़रूर क्लास को शेयर आपका जहाँ जितना पहुँच है कुछ सेकंड्स में शेयर जरूर कर दीजिएगा, और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, पहले से कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए कुछ सेकंड आपका मैंने लिया यहाँ पे, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन ज़रूरी है दोस्तों क्योंकि आ, उसके बिना हम लोग आगे बढ़ नहीं सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न। तो दोस्तों यहाँ पे पांच ही प्रश्न को मैंने MCQs में लाया है, क्योंकि अभी अभी हम लोग का जितना हम लोग मेहनत करके यहाँ पे क्लास दे रहे हैं उतना स्टूडेंट्स का यहाँ पे पहुँच अभी नहीं है हम लोग के पास, सब्सक्राइबर व्यूअर्स उतने नहीं हैं, तो थोड़ा सा आप लोग इसमें मेहनत, थोड़ा सा हेल्प कीजिए, बढ़े हम लोग का फैमिली, कि हम लोग और प्रोत्साहित हों और ज़्यादा से ज़्यादा इससे भी बेहतर करें, क्योंकि बेहतर से बेहतर हमेशा जगह खाली रहता है दोस्तों। अभी ये हम लोग के समझ से, हमारे एंड से काफ़ी बेहतर हम लोग कर रहे हैं, लेकिन इससे भी बेहतर किया जा सकता है। चलिए, तो आप लोग से जो भी अपेक्षा है हमें वो आप लोग जरूर पूरा करेंगे, थैंक यू उसके लिए पहले ही। चलिए, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कौन भारत का सबसे पसंदीदा यूपीआई लाभार्थी बैंक बन गया है, जिसे इंग्लिश में यूपीआई बेनिफिशियरी बैंक कहेंगे। ये कौन बैंक बन गया है सबसे पसंदीदा यूपीआई लाभार्थी बैंक? तो ये पेटीएम पेमेंट्स बैंक बन गया है। इसने ये सबसे तेजी से बढ़ने वाला सबसे बड़ा यूपीआई लाभार्थी बैंक बन गया है। एक महीने में 926 मिलियन यूपीआई ट्रांजैक्शन इसने कर कर रिकॉर्ड बनाया है ये, और इसलिए इसको ये ये रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि ये सबसे पसंदीदा और सबसे तेजी से बढ़ने वाला यूपीआई लाभार्थी बैंक बन गया है। हो सकता है ये प्रश्न आपको बैंकिंग वाले में ज़्यादा महत्वपूर्ण हो, किसी में भी पूछ सकता है, लेकिन कुछ जानकारी जो मैं और एक्स्ट्रा इसमें देने जा रहा हूँ ये सबके लिए बिल्कुल बनेंगे। चलिए पेटीएम पेमेंट बैंक के बारे में जान लीजिए पहले। इसका स्थापना 2017 में, पेमेंट बैंक की बात कर रहा हूँ मैं, देखिए यहाँ पेमेंट बैंक, इसका स्थापना 2017 में, हेडक्वार्टर नोएडा उत्तर प्रदेश में है, यूपी में, और चेयरमैन विजय शेखर शर्मा है। पेटीएम के बारे में देख लीजिए, क्योंकि पहले तो पेटीएम ही बना, बाद में इसको पेटीएम बैंक ने इसने बनाया और उसको अप्रूवल भी आरबीआई के द्वारा मिल गया। पेटीएम की स्थापना जो है 2009 में हुआ था, हेडक्वार्टर इसका भी नोएडा उत्तर प्रदेश में ही है, चेयरमैन इसके भी विजय शेखर शर्मा ही हैं, सीईओ इसके अलग हैं वरुण श्रीधर हैं। ये सब आप याद रखेंगे। चलिए MCQs नहीं है तो क्या आपको जानकारियां तो जरूर मिलती रहेंगी, यहाँ से भी आगे बने रहिए, अभी काफ़ी महत्वपूर्ण इसमें प्रश्न मिलेंगे आपको। हाल ही में कहाँ कोविड नाइन्टीन संबंधी सभी जानकारी प्राप्त करने के लिए कोवा सीएचडी, कोवा और ये सीएचडी ऐसे है क्या है, ये आगे देखिए, ऐप एक लॉन्च किया गया है, कहाँ पे किया गया है तो ये चंडीगढ़ में, इसी चंडीगढ़ से हमको लगता है ये कोडित किया गया है कोवा सीएचडी या कोवा चड्ड किस कहते हैं, ये कुछ कह सकते हैं, पंजाबी है तो चड्ड सूट भी कर रहा है। तो इतना याद रखिएगा, ये नज़र से इसको देख लीजिए। ये ऐप चंडीगढ़ में पंजाब के राज्यपाल के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें क्या दिया जाएगा तो कोविड नाइन्टीन संबंधित सभी जानकारियां आसानी से और अलर्ट्स पाने के लिए इस ऐप में जानकारी दिया जाएगा। इस ऐप में तो पंजाब के बारे में देख लेते हैं। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है, मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी है और गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित हैं। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में किसे भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद आईसीएचआर के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये रघुवेंद्र तनवर को नियुक्त किया गया है और इनको अगले तीन वर्ष के लिए इसे रखा गया है। आई इसको हिंदी में जो बोलते हैं भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद आईसीएचआर, इंग्लिश में इसको Indian Council of Historical Research कहेंगे। स्थापना इसका 27 मार्च 1972 को, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किसे उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस Bank की नए एमडी एंड सीईओ बनाया गया है? तो ये आरबीआई इसका अप्रूवल दे दिया है इनको बनाने के लिए। इतिरा डेविस को उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस Bank का स्थापना एक फरवरी 2017 में। बैंकिंग वाले में ये प्रश्न ज़्यादा इस यहाँ से पूछा जा सकता है, ये अपॉइंटमेंट है, किसी भी में भी पूछ सकता है, किसी में कोई पूछ सकता है, लेकिन खासकर बैंकिंग में ये पूछा गया है कई बार। ऐसे ऐसे बैंकों का हेडक्वार्टर पूछा जाता है, स्थापना पूछा जाता है। तो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस Bank 2017, हेडक्वार्टर बेंगलुरु है, एमडी एंड सीईओ इसके इतिरा डेविस वही बन गए। टैगलाइन है इसका build a better life. Tagline जरूर पूछता है बैंकों का, बैंकों से रिलेटेड इस तरह का क्लास एक हम लेकर आएंगे। सभी बैंकों का स्थापना, MD and CEO, chairman, tagline, ये सब हम लोग उसमें देख लेंगे। चलिए, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया की प्रचलित शराब ब्रांड है एक जैकब्स क्रीक, इसको इसने किस भारतीय को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ये मिताली राज को किया है। मिताली राज कौन है? तो ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम की जानी मानी खिलाड़ी हैं, इन्हीं को इसने ब्रांड एम्बेसडर अपना बनाया है। मिताली राज से संबंधित एक पॉइंट है, मैंने देखा तो नोट कर लिया है। देखिए, भारतीय महिला क्रिकेट टीम के इतिहास में अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय, जिसे आप ओडीआई कहते हैं, वनडे इंटरनेशनल, एक होता है टी ट्वेंटी, एक होता है टेस्ट, ये सब खेल का, क्रिकेट खेल का प्रकार है। तो ओडीआई में 7000 रन पूरा करने वाली पहली और एकमात्र खिलाड़ी हैं भारतीय महिला टीम में। तो इस हिसाब से भी इनको डाटा से याद रख सकते हैं, हो सकता है कभी प्रश्न बन जाए। चलिए, निजी क्षेत्र का एक्सिस Bank बायोमेट्रिक आधारित डिजिटल बैंकिंग सेवा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो मिनकासु पे, मिनकासु पे इसके साथ समझौता किया है। क्या होगा इसमें? तो एक्सिस Bank के जो भी यूजर्स हैं अब इंटरनेट बैंकिंग जो यूज करेंगे तो वहाँ पे तो यूजर आईडी और पासवर्ड लगता ही है, और पासवर्ड लगता है, तो अब बिना यूजर आईडी पासवर्ड के डायरेक्टली बायोमेट्रिक या फेस आईडी का उपयोग करके, देखिए फिंगरप्रिंट्स या फेस आईडी का प्रयोग करके इंटरनेट बैंकिंग को आप यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए ये मिंकासु पे के साथ समझौता किया है। एक्सिस Bank का हेडक्वार्टर मुंबई है, टैगलाइन बढ़ती का नाम जिंदगी है, सीईओ अमिताभ चौधरी हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र यहाँ संयुक्त राष्ट्र हो गया यूनाइटेड नेशंस, विश्व आर्थिक स्थिति और संभावनाएं, जिसको शॉर्ट में UNWESP कहते हैं, इसने वित्त वर्ष 21-22 के लिए भारत का जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत का अनुमान लगाया है? तो 6.5% का। तो यूनाइटेड नेशन के बारे में देख लीजिए, शॉर्ट में यूएन बोलते हैं। स्थापना इसका twenty fourth October, twenty fourth of October 1945 में, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क है, सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरस है। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट नहीं है ये, आप क्वेश्चन ऑफ द डे आप देखिए आज का, कल, कल जो क्लास कराया गया उसका उसी में से ये प्रश्न आता है। तो हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत का रैंक क्या है? तो इसका जवाब हमने कल ही आपको क्लास में कराया है। ये प्रश्न हो सकता है कुछ चैनल पर आज नया नया बन के आया होगा, जो कि वेबसाइट पर हमने इसको परसों ही अपडेट कर दिया था और कल आपको यहाँ पे यूट्यूब पर सुबह में दिखा दिया है मैंने। तो ये इसका जवाब काफ़ी ईजी है, जो लोग कल tar education का daily current affair class attend किए होंगे उनको मालूम होगा। तो कमेंट में आपसे उम्मीद करूंगा इसका जवाब जरूर दें, याद है तो भी, नहीं याद है तो बिल्कुल दीजिए, सर्च करके खोज के, ताकि आपको खोजेंगे तो अब आज से वो प्रश्न आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आपको परीक्षा उपयोगी लगे होंगे। और हाँ दोस्तों, चैनल पर अन्य टॉपिक वाइज क्लास सभी शुरू कर दिए गए हैं, जैसे न्यू अपॉइंटमेंट्स हो गया 2021 के सभी जितने भी महत्वपूर्ण अपॉइंटमेंट्स हैं आपको पूरा अप टू डेट, बिना किसी त्रुटि के, एक भी प्रश्न में आपको त्रुटि नहीं होगा। हो सकता है कभी किसी किसी क्लास में चैनल्स पर दिखाया जाता है अपॉइंटमेंट्स पुराने में से उठा लिया जाता है, जबकि अपडेट में आया जाए तो वो चेंज हुआ रहता है, लेकिन फिर भी उसको पुराने वाले ही लोग पढ़ा के चल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे पूरा संशोधित up to date new appointments 2021 दिसंबर 2021 तक जितने रहे हैं तो वो सब का क्लास मैंने करा दिया है। आप इसका लिंक मैं आपको यहाँ पे आई बटन में दे दूंगा या चैनल पर विजिट कीजिएगा तो वहाँ भी मिलेगा, तो वहाँ से आप इसको या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप कर सकते हैं। और उसके अलावा NTPC Group D के लिए प्रैक्टिस सेट ज़बरदस्त तरीके का आपको शुरू कर दिया गया है, वहाँ पे सेट अपडेट कर दिया गया, उसका सेट भी हम लोग करा रहे हैं क्वेश्चन का MCQs और उसका explanation, GK, current affair, math, reasoning, ये सभी का, ये सब का एक सेट लेकर हम लोग डेली उसको अब अपडेट कर रहे हैं। एक तो अभी तो कल नहीं कराया गया था, आज होगा। और अब उस पर आप लोग से रिव्यू मांगा गया था, रिव्यू अच्छा कोई कमेंट ज़्यादा कुछ आया नहीं वैसे भी, तो हम लोग उसको उसमें सुझाव आप लोग से मांगे थे, उसको जारी तो रखा ही जाएगा। और एक बार आप लोग अटेंड करके देखिए कितना ज़बरदस्त प्रैक्टिस सेट है वो। बाकी टॉपिक वाइज ये सब अटेंड करने के लिए चैनल पर आप जरूर विजिट करें। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपको आज परीक्षा उपयोगी लगे होंगे। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अपना कुछ सेकंड्स देके हम लोग का सहयोग करें जरूर। और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और नए हैं तो और कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.